यीशु मसीह के नाम से सभी भाई बहनों का अभिनंदन। कोरा डॉट कॉम सीरीज़ के पिछले वीडियो में मैंने कोरा डॉट कॉम WEBSITE पर मसीहत से संबंधित एक आर्टिकल में पूछे गए कुछ प्रश्न और उन प्रश्नों के जो अलग अलग लोगों ने उत्तर दिए थे, उसको संबोधित किया था। तो वे प्रश्न कुछ इस प्रकार के थे। मैं हिंदू हूँ और अब मसीही बनना चाहता हूँ। क्या कोई मुझे बता सकता है कि मुझे भारत में कैसे संपर्क करना है और किससे संपर्क करना है? दूसरा, मैं हिंदू धर्म से प्यार करता हूँ और इसमें भाग लेना चाहता हूँ, लेकिन मैं एक मसीही हूँ जो मसीही शिक्षाओं में विश्वास करता है, तो मुझे क्या करना चाहिए? तीसरा, एक मसीही के रूप में क्या मैं प्रार्थना कर सकता हूँ कि हिंदुओं को एहसास हो जाए कि केवल यीशु ही सत्य है और दूसरे देवताओं के बारे में उनका जो दृष्टिकोण है वो उन्हें बचा नहीं सकता? चौथा, मैं एक हिंदू हूँ और बाइबल पढ़ने के बाद मसीही धर्म अपनाना चाहता हूँ। क्या शुद्धिकरण समारोह की तरह कोई अनुष्ठान किया जाना चाहिए? पांचवा, क्या मैं हिंदू होकर मसीही धर्म का पालन कर सकता हूँ? छठा, मैं हिंदू हूँ और पैसों के लिए अपना धर्म बदलकर मसीही धर्म अपनाना चाहता हूँ। मैं मसीही धर्म में विश्वास करता हूँ। क्या मुझे कोई मदद मिल सकती है? सातवां, मैं मसीही होने के साथ साथ हिंदू भी बनना चाहता हूँ। क्या ऐसा संभव है? आठवां, यदि मैं हिंदू हूँ और मसीहत से अधिक जुड़ाव महसूस करता हूँ तो मैं क्या करूँ? नौवां, क्या मुझे धर्म बदलने की अनुमति है? मेरा धर्म हिंदू है और मैं एक दिन मसीह बनने के बारे में सोच रहा हूँ। तो ये थे वे कुछ प्रश्न जिसमें से पहले प्रश्न का उत्तर मैंने पिछले भाग में दे दिया था। तो चलिए दूसरा प्रश्न लेते हैं। मैं हिंदू धर्म से प्यार करता हूँ और इसमें भाग लेना चाहता हूँ, लेकिन मैं एक मसीही हूँ जो मसीही शिक्षाओं में विश्वास करता है, तो मुझे क्या करना चाहिए? तो सबसे पहले तो ये सवाल हमारे लिए बड़ा अजीब सा है, क्योंकि हम जानते हैं कि वास्तविक मसीहत क्या होती है। वास्तविक मसीहत, पहली बात तो अपने आप में कोई धर्म है नहीं, वो तो परमेश्वर का वचन है, इसमें तो कोई धार्मिक रीति रिवाज भी नहीं है। और मसीहत जो होती है वो स्पष्ट रूप से बताती है कि परमेश्वर कौन है, सृष्टिकर्ता कौन है। और मसीहत ये भी सिखाती है कि जितने भी धर्म चल रहे हैं संसार में, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, जैन, बौद्ध मत जो भी है, वो सब मनुष्यों ने बनाए, परमेश्वर ने कोई धर्म बनाया नहीं है। तो ये स्पष्ट हो जाता है कि जिसने ये सवाल पूछा है वो अपने आप को क्रिश्चियन या मसीही कहता है, लेकिन वास्तव में वो मसीही नहीं है। उसको मसीहत अभी भी एक धर्म दिखती है। इसलिए वो बोल रहा है कि मैं हिंदू धर्म से भी प्यार करता हूँ, मतलब उसके रीति रिवाज, उनके देवी देवता, उनके धर्म संस्कार, इन सबसे भी मैं प्रेम करता हूँ। तो मसीहत जो है वो तो बाइबल के आधार पर चलती है, और इसमें अगर आप पढ़ेंगे तो ये किसी भी अन्य धर्म के रीति रिवाजों से, धर्म क्रियाओं से बिल्कुल हटकर है।
तो ये सवाल अपने आप में साबित करता है कि जिसने ये पूछा है वो कंफ्यूज्ड है, उसको पता नहीं है कि मसीहत क्या है। तो ज़ाहिर सी बात है कि उसको समझ नहीं आएगा कि उसका जो आकर्षण है हिंदू धर्म के प्रति वो वास्तव में क्या है। तो उसका जवाब एक हिंदू ने लिखा कि आप एक मसीही हैं और अपने नैतिक और मानसिक कल्याण के लिए अपने धर्म का पालन करते हैं। नैतिक कल्याण मतलब फिर वो नैतिक मूल्यों पर चले और मन में शांति रहे। तो लोग सोचते हैं कि भाई मसीहत भी एक धर्म है और उस धर्म का पालन करने से कुछ लोगों को शांति मिलती है, उनका मानसिक कल्याण होता है। लेकिन मसीहत तो ऐसी है नहीं, वो तो किसी रीति रिवाज के आधार पर उसका पालन आप कर ही नहीं सकते हैं, जैसे अन्य धर्मों में होता है। फिर आगे वो लिखता है कि जहाँ तक मैं जानता हूँ मसीह धर्म में ऐसा कुछ भी नहीं है जो आपको अपने आंतरिक विवेक की संतुष्टि के लिए किसी अन्य धर्म का पालन करने से रोकता हो। अब ये उनका अपना विचार है कि मसीहत में शायद ऐसा कुछ भी नहीं लिखा या बाइबल में ऐसा कुछ भी नहीं लिखा कि आप अन्य धर्मों में शामिल नहीं हो सकते, उनके रीति रिवाजों में, उनके त्योहारों में भाग नहीं ले सकते। ऐसा शायद कुछ भी लिखा नहीं है बाइबल में, ऐसा वो भाई सोच रहे हैं।
अगर आप ये संदेश पूरा देखना चाहते हैं तो आप इसे हमारे website Hindi Bible study dot com पर देख सकते हैं। ये वीडियो हमारे मई के वीडियोस में अपलोड किया हुआ है, तो जिनके पैकेज में भी मई का महीना शामिल है उनको ये वीडियो उनके माई अकाउंट में मई के वीडियोस में मिल जाएगा। अगर आप हमारे वीडियो फोन पर देख रहे हैं तो अच्छी स्पीड के लिए कृपया गूगल क्रोम या मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर इस्तेमाल करें। तो इनको डाउनलोड करने के लिए आप प्ले स्टोर में जाएं और ऊपर गूगल क्रोम टाइप करें, फिर आप गूगल क्रोम ब्राउजर पर क्लिक करें और उसे इंस्टॉल करें। ये एकदम फ्री है। इसी तरह आप मोजिला फायरफॉक्स टाइप करें, फिर आप मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर पर क्लिक करें और उसे इंस्टॉल करें। ये भी एकदम फ्री है। इसके बाद आप गूगल क्रोम ब्राउजर को क्लिक करके उसे खोलें और उसमें Hindi Bible study dot com type करें, मतलब पूरा Hindi Bible study dot com एक साथ बिना किसी गैप के। तब हमारा वेबसाइट गूगल क्रोम में खुल जाएगा और आपके वीडियोस अच्छे से चलेंगे। इसी तरह आप मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर भी क्लिक कर सकते हैं और उसमें भी बिना गैप के Hindi Bible study dot com type कर सकते हैं। उसमें भी हमारे वीडियोस बिल्कुल आराम से चलेंगे। इसके अलावा अगर आप चाहें तो बेहतर स्पीड के लिए आप वीडियो के नीचे बने प्ले बार पर सेटिंग्स का चिन्ह दबाकर 240p, 240p सेलेक्ट कर सकते हैं, जिससे आपका बहुत ही कम डेटा खर्च होगा। 240 सेलेक्ट करने के बाद आप वीडियो के बाहर कहीं भी क्लिक कर दीजिए, फिर वीडियो को पीछे ले जाकर शुरू से देखिए।